Hello guys, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Low Delta-t syndrome के बारे में। सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशनिंग में Low Delta-t syndrome अक्सर होता है, वो क्या होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो गाइस हम लोग शुरू करते हैं कि Low Delta-t syndrome क्या होता है। पहले आपको मैं समझाने से पहले आपको इसकी डेफिनेशन बता दूं कि डेफिनेशन क्या होता है। अक्सर आपने देखा है सेंट्रलाइज्ड जो chiller plant होता है, जब हमारा ऑपरेशन में आता है तो हमें Low Delta-t syndrome जो फेस करना पड़ता है, और ये बहुत ही जो डेंजरस है सिस्टम के लिए, एनर्जी एफिशिएंट एफिशिएंसी के लिए काफ़ी डेंजरस है सिस्टम के लिए। तो पहले मैं आपको बता दूं इसकी डेफिनेशन क्या होती है। A condition uh, whereby a low chill water return temperature causes an excessive amount of chill water to circulate to meet system cooling loads and chiller receiving the low temperature chill water return cannot be loaded uh, to their design capacity. कहने का मतलब है कि uh, जो हमारा रिटर्न टेम्परेचर है बिल्डिंग का, बिल्डिंग से जो रिटर्न टेम्परेचर आ रहा है वो अगर डिज़ाइन टेम्परेचर से कम पे आ रहा है, अगर वो बिल्कुल ही डिज़ाइन टेम्परेचर से कम आ रहा है chiller में, तो उसको हम Low Delta-t syndrome बोलते हैं। और कंडीशन है, आप उसके लिए आपकी कूलिंग भी मीट नहीं हो रही है। सपोज कर लो आपकी बिल्डिंग में कूलिंग मीट नहीं हो रही है, अभी भी कूलिंग का इश्यू आ रहा है, और आपके जो chiller plant में जो रिटर्न आ रहा है बिल्डिंग से टेम्परेचर, चिल वाटर रिटर्न जो आ रहा है उसका टेम्परेचर जो है डिज़ाइन से बिल्कुल कम है, तो उस कंडीशन को हम Low Delta-t syndrome बोलते हैं। इस केस में क्या होता है कि आपका प्लांट भी कंटिन्यूअसली चलता रहता है और आपकी बिल्डिंग में कूलिंग भी जो है अचीव नहीं होती है, जिससे क्या होता है कि आपका एनर्जी लॉस होता है। तो अब हम इस डेफिनेशन को समझेंगे सर्किट डायग्राम से, स्कीमेटिक डायग्राम से। सेकेंडरी लूप पे मैं अभी आपको समझाऊंगा। उससे एक बार फिर मैं आपको पढ़कर दिखा दूं कि जो आपको ये याद रहे क्या होता है, अक्सर पूछा जाता है इंटरव्यू में। A condition whereby a low chill water return temperature causes an excessive amount of chill water to circulate to meet system cooling load. कहने का मतलब है कि आपका बिल्डिंग से जो टेम्परेचर भी रिटर्न टेम्परेचर आ रहा है चिल वाटर का, वो बिल्कुल कम आ रहा है डिजाइन से, और आपको फिर भी बस देखो क्या होता है, बिल्डिंग से टेम्परेचर लो कब आता है, जब आपका कूलिंग अचीव हो जाता है। जब बिल्डिंग में कूलिंग अचीव हो गई है, लोड बिल्कुल टेम्परेचर सारे जगह अचीव हो गया, इवन हो चुका है, तो उस टाइम पे जाहिर सी बात है आपका टेम्परेचर जो रिटर्न टेम्परेचर है वो डाउन आएगा। बट इतना भी नहीं आता। Low Delta-t syndrome में वो बहुत ही टेम्परेचर डाउन आता है और कूलिंग आपकी अचीव नहीं होती है, आपको पंप उतने ही चलाने पड़ते हैं, सेकेंडरी पंप भी आपका तीन चार चल रहा होता है, प्राइमरी पंप भी आपका चल रहा होता है, आपका chiller भी जो है सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोड पे चल रहा होता है। तो उस केस में क्या होता है, उसको जैसे कि आप देख रहे हैं कि a condition whereby a low chill water return temperature causes an excessive amount of chill water to circulate to meet system cooling load. मतलब आपका डेल्टा टी जो रिटर्न टेम्परेचर आ रहा है वो लो है ही, लो है इसका मतलब कूलिंग अचीव अभी आपकी नहीं हुई है, फिर भी जो रिटर्न टेम्परेचर आपका लो आ रहा है, तो उसको क्या है बिल्डिंग में टेम्परेचर अचीव करने के लिए उसी आप पानी को फिर से जो है सर्कुलेट कराना पड़ रहा है, chiller चलाना पड़ रहा है आपको ज़्यादा, तो इस कंडीशन में जो क्रिएट होती है उसको हम Low delta-t syndrome बोलते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, मैंने काफ़ी ब्रीफ किया है इस पर। अब मैं आपको स्कीमेटिक से समझाऊंगा कि Low delta-t syndrome क्या होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो एक सिस्टम का डिज़ाइन स्कीमेटिक ड्राइंग है, इसमें आप देख रहे हैं कि दो chiller हैं, दो प्राइमरी पंप हैं और दो सेकेंडरी पंप है और ये पाँच चार एच यू हैं, मतलब नंबर्स ऑफ एच यूज हैं। ये अब हमारा बिल्डिंग में पानी चला गया। डिज़ाइन जो अमूमन इंडिया में क्या होता है, इंडिया में 10 डिग्री डेल्टा टी रखते हैं, 10 डिग्री फ़ारेनहाइट और 12 डिग्री फ़ारेनहाइट, दो पे ही जो हमारा डिज़ाइन होता है। जैसे कि ये जो स्कीमेटिक है इसमें आप देख रहे हैं छप्पन डिग्री फ़ारेनहाइट पे हमारा पानी इन हो रहा है और चौवालीस डिग्री डिग्री फ़ारेनहाइट पे chiller इसको ठंडा करके निकाल रहा है। मतलब ये जो डिज़ाइन ये जो आप देख रहे हैं ये बारह डिग्री फ़ारेनहाइट का डेल्टा टी है इसमें। तो चौवालीस डिग्री फ़ारेनहाइट पे पानी गया हमारा सेकेंडरी में गया, सेकेंडरी ने chiller पे भेजा, एएचयू पे भेजा, एएचयू पे भी हमारा चौवालीस डिग्री फ़ारेनहाइट गया और एएचयू पे प्रॉपर कूलिंग करके ये जो डिज़ाइन है हम एज्यूम कर रहे हैं कि 56 डिग्री फ़ारेनहाइट आएगा और chiller पे भी ये 56 डिग्री फ़ारेनहाइट आएगा। ये हम डिज़ाइन करते हैं। But actual low delta T syndrome में क्या होता है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए Low delta-t syndrome में क्या होता है कि chiller जो चालीस चौवालीस डिग्री फ़ारेनहाइट पानी निकालता है, चौवालीस डिग्री फ़ारेनहाइट जो है आगे जाता है एएचयू में। बट एएचयू में कई वजह के, कई कारणों की वजह से, कई कारणों से जो टेम्परेचर है वो रिटर्न टेम्परेचर है, जो जिसका एएचयू का आउटलेट टेम्परेचर हम बोलते हैं, जिसको चिल वाटर रिटर्न टेम्परेचर बोलते हैं, वो बहुत ही डाउन है। जैसे आप देखेंगे छप्पन डिग्री हमारा डिजाइन था, अब ये पचास डिग्री के आसपास आउट हो रहा है और पचास डिग्री आउट होने के बाद ये chiller के इनलेट पे पचास डिग्री फ़ारेनहाइट जा रहा है। और क्या हो रहा है, अगर पचास डिग्री फ़ारेनहाइट एएचयू से अगर टेम्परेचर आउट निकल रहा है, it means कि कूलिंग आपकी प्रॉपरली अचीव हो चुकी है, एएचयू हमारा पार्ट लोड पे चल रहा है। बट इस केस में Low delta-t syndrome के केस में क्या होता है, आपकी कूलिंग भी नहीं अचीव होती है और आपका जो चिल वाटर रिटर्न है वो काफ़ी डाउन आता है। काफ़ी डाउन का मतलब देखिए क्या होता है, अगर आपका छप्पन डिग्री पर डिग्री फ़ारेनहाइट पे चिल वाटर रिटर्न अगर डिज़ाइन है वो आपका पचपन आ रहा है, चौवन आ रहा है तो ठीक है, आपका इसका मतलब सिस्टम चल रहा है। फिर क्या होता है, जब वो बिल्डिंग अनलोड होनी शुरू हो जाती है तो धीरे धीरे इक्यावन बावन भी आ जाता है। But low delta T syndrome में क्या होता है, बिल्डिंग आपकी अनलोड भी नहीं होती है, कूलिंग अचीव भी नहीं होता है, और उस केस में भी जो रिटर्न टेम्परेचर मिलता है अड़तालीस उनचास डिग्री फ़ारेनहाइट मिलता है। इस केस में क्या होता है, आपको बिल्डिंग में कूलिंग कराने के लिए आपके सेकेंडरी पंप भी आप सारे चल रहे होते हैं, प्राइमरी पंप भी चल रहे होते हैं और chiller तो चल ही रहा होता है। अच्छा, chiller जब लो डेल्टा लो टेम्परेचर इन मिलता है chiller को, तो chiller की एफिशिएंसी ऑलरेडी डाउन हो जाती है। आप स्पेसिफिकेशन पढ़ेंगे chiller का तो उसमें दिखाया जाता है कि जितना लो टेम्परेचर उसको मिलता है इन पे, chiller की एफिशिएंसी वैसे डाउन होती जाती है। तो Low delta-t syndrome जैसे क्रिएट होता है तो इससे आपकी एनर्जी एफिशिएंसी बहुत कम हो जाती है और एनर्जी काफ़ी आपकी लगती है कूलिंग अचीव करने के लिए। तो एक प्रॉपर सिस्टम डिज़ाइन किया जाता है कि ताकि Low delta-t syndrome ना हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Low delta-t syndrome होने के क्या-क्या वजह हैं और हम किन-किन वजहों के, किन-किन केस में हम जो है इसको डायग्नोज कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं कि Low delta-t syndrome ना हो। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके कॉज एंड रेमेडीज बताऊंगा Low delta-t syndrome का। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। Thank you guys.